हलो फ्रेंट्स आज हम यह देखे यह इस तरह का पॉर्स वाला कीचेन बनाएंगे जो कि बहुत ही सुन्दर लग रहा है अट्रैक्टिविटी दिख रहा है देखिए बहुत ही आसान से बन जाने वाला है तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं इस तरह से हम अपने पॉर्स मे एक चेन और दो चेन दाद करके इसमें हमें 11 डबर क्रोशिय बनाना है ऐसे डबर क्रोशिय एक दो थीन चार इस तरह से में 11 डबर क्रोशिय बनाना कि दिखाते हूं यह देखिए एक 11 हमारा डवा क्रोशे बन गया है अब इसे हम इस तरह से खीच लेंगे और जहाँ पर दो चेंड दिया था यहाँ पर हमें स्लिपनोट से इस तरह से जोईन कर लेना है फिर तीन चेंड एक पन्दे कोना है दूसरे फंदे में इस तरह से ही स्लिपनोट से जड़ देना है इस तरह से slip knot से जोड़ना है, फिर से हमें 3 chain लेना है, 1, 2, 3 chain, एक को skip करना है, और दूसरे फंदे में हमें इस तरह से slip knot से खिश लेना है, फिर से 1, 2, 3 chain, एक को skip, दूसरे से जो, 1, 2, 3 chain, एक को skip करके, दूसरे से हमें slip knot में बादना है, इस तरह से पूरी round complete कर लेंगे, एक को skip करके, देखें, मेरा पूरा बन ही चला है, फिर से 1, 2, 3 chain, एक को skip दिया, फिर यह, यहाँ पर, यह, और अब जहां से शुरू किया था हमने, यहाँ पर, यहाँ पर, हमें slip knot से, इस तरह से, जोल लेना है, फिर एक chain करना है, अब हमें, हर एक यह जो तीन chain का जो गया आप एले रखा था ना, हमें तीन chain का इसमें, इसमें, पाच पाच double crochet बनाना है, एक double crochet, तू double crochet, तीन double crochet, चार, और एक पाच, जो तीन chain का हमने gap लेके slip knot से जोड दिया था, पाच बन के double crochet, अब मैं एक chain लूँगी, और इसी में हमें slip knot से, इस तरह से attach कर देना है, यहाँ, फिर से एक chain लेना है, slip knot से attach करने के बाद एक chain लेना है, फिर नेक्स्ट वाले यह gap में, तीन chain के gap में, हमें फिर से पाच double crochet बनाना है, दो, एक एक यह petal सा बन जा रहा है, तीन, चार, और यह पाच, पाच, फिर एक chain, फिर इसी में हमें slip knot से जोड़ना है, फिर एक chain लेना है, फिर next, नेक्स्ट इस gap में हमें फाच chain बनाना, इस तरह से मैं पूरा बना के आपको दिखाती हूं, इस तरह से, दो बन गया है मेरा, और पूरा round बना के आपको दिखाती हूं, एक chain लेना है हमने, फिर से यहाँ slip knot से हमें जोड़ना है, फिर से एक chain लेना है, अब देखे क्या करना है, एक chain लेने के बाद हमें इधर से, पिछे की तरफ से, single crochet मनाना है, यहाँ पे है न, इस gap में, यह डालके इस वाले फंदे से हमें निकालना है, यह जो gap था, इस में से हमें, इस वाले फंदे में, यह डाला, और यह जो एक फंदस है न, इस में से, यह, यह यू निखाता है इसमें हमें इस तरह से सिंगल प्रोश्य बराना है एक दो अब यह यहां से एक और इधर से जा रहा है जो पंदा इसमें दो एक इसमें डालकर दो इसके नेक्स्ट वाले पैटल के गैप में से यह उठाते हुए फिर दो एक दो पैटल के किनारे के जो एक से दूसरी में यहां से जा रहा है जो उसमें भी दो बनाना है एक दो नेक्स्ट पैटल दिखाती हुए से पिछे से यह है और यह जो है ना यहां का गैप सा इसमें से इसको देमें छुपाती जा रहे है इसमें पिर एक पैटल से दूसरे पैटल के लिए गैप जो था यहां पर इसमें भी दो बनाना है इस तरह से हमारे देखिए उचा सा यह हो जा रहा है न यह देखिए चैन पर यह देखिए वंचा सा यह बन रहा है इस थरह से हम बनायेंगे पूरा मैं यहां तक बना के आपको दिखाती हूँ यह पूरा का पुरा कि यह देखिए इस तरह का कुछ हमारा बन गया है यह मैंने दो फ्लार बना लिये हैं यह देखिए यह और एक यह इसको भी मैं पिछे की तरफ इसको अटेच कर दूंगे चुपा दूंगे इसके बाद इसको मैं एक इस तरह से नॉट बनाओंगी अब इसको हमें इसमें अटेच करना है इस तरह से हमें लेकर और इस तरह से लेकर हमें दिये होगा एक चेंज एक चेंज से हमें इसको बान दिया है और मैं बारा चेंज बनाओंगी एक दो तीन चार पार छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा चेंज बनाओंगे के बाद यह वाला है जो इसको भी इस तरह से यह इदर से और यह यहां पर इस तरह से करके हमें यहां पर स्लीप नॉट से निकाल लाना है फिर एक चेंज बनाना है अब हम सब में एक एक लूप लेते जाएंए इस तरह से इस तरह से यह लिए और इसमें असा फसा लेकर फिर हर एक में से यूँ एक लूप मतलब बारा हर हमें लूप लेना है इस तरह से सम्में से तो मैं यहां तक लेके लूप लेकर आपको दिखाते हुए इस तरह से लेना है पुरा लेकर दिखाते हुए इस तरह से हमें 11 ले लिए उसके बाद से यह 12 हो गया अब यह 13 लेना है हमें ऐसे फंदा लिया और इस वाले उसमें इस तरह से डबल कोश्या अब हमें हर एक में का दो दो उतारते जाना है यह यह और यह दो यानि एक तो है ही यह अधर से दो तीन तीन उतरेगा ऐसे इस तरह से हम उतारते जाएंगे इस तरह से इस तरह से निकालना है अब इसको हमें इसको फंदा को छोड़ना है यहां इधर हमें नेक्स्ट फंदे में यूँ डालकर इस तरह से निकालना है एक चेन लेना है एक चेन लेने के बाए हमें फिर से इसमें बारह लूब इसके दो उपर वाले एक यहां है शुनवात में है यहां है अब यहीं पहार यहीं नीचे चला जारे एँप लिया है यह एक ऐसे लिया और हरेक में हमें इस तरह से हरेक में इस तरह से फंदा लेने कर 12 ले लेना है हमें इस तरह से इसे फंदा लेकर यूँ फंदा लिया यूँ अब हर एक में हमें इस तरह से लोग लेके जाना है यह फंदा उठा कर जैसे हमने किया था तो यह बारख का बारह ही हमें लेना है इदर से भी यूँ यह हो गया यह हो गया फिर एक एक्स्ट्रा इधर से लेना है इसमें हमें यूँ ले लेना है अब हमें फिर से यह तीन तीन निकालते जाना है ऐसे हम एक तो यह फंदा हुआ और यह दू फंदे हो तीन तीन हो गया है यह हमें इस तरह से निकालते जाना है पुरा निकाल के आपको दिखाती हूं देखिए हमें फिर से कर लिए फिर से वही करना है हमें छोड़ना है फंदा और इधर नेक्स्ट वाले फंदे में इस तरह से डालकर यह ऐसे डालकर एक चेन लेकर फिर हर एक में से एक ऐसे फंदा लेकर हर एक में से लूप लेते जाना है 12 इधर से 13 ले लेना है फिर यह back होते होते हमें सभी उतार लेना है इस तरह से हमें 15 राउंड करना है दो राउंड तो मैंने आपको दिखा दिया और 13 राउंड करके मैं आपको दिखाती हूँ पूरा बनाखर यह देखिए हमने 15 बार बना लिए है चुपाउंट करके बता देती हूं यहां से काउंट ले लिया है अब हमें ऐसा नहीं बनाना है अब देखिया हमें हर एक फंदे के ऊपर यह यहाँ पर हर एक फंदे के यह उपर वाले फंदे में यूं हमें सिंगल क्रोशिया करते जाना है इस तरह से हमें सिंगल क्रोशिया कर लें हम उपर के फंदे में यहाँ पर डाल कर हमें यहाँ पर डाल कर हमें यहाँ हर एक में इस तरह से देखिए यहाँ तक हमने बना लिया इसके बाद हमें यहाँ पर एक ऐसे बना देना है इसके बाद हमें 24 चेन बनाना है एक दो तीन चार पांच छेद इस तरह से मैं 24 चेन बना के दिखाती हूं देखिए हमने 24 चेन बना लिये हैं अब मैं इस साइड वाला यहाँ पर यहाँ पर इस तरह से सिंगल क्रोशिया से जोड़ दोंगी अब हमें इस फंदे पर सिंगल क्रोशिया हर एक फंदे पर बनाना है इस साइड वाले में यहां से यहां तक हमें सिंगल क्रोशिया बना लेना है उसके बाद 24 चेन बना कर इसको हमें यहाँ पर अटैच कर देना है तो देखिए कुछ इस तरह से बन जाएगा तो मैं यह पूरा बना के आपको दिखाती हूँ देखें इस साइट का भी हमने यह कर लिया यह 24 चेन बना लिया है अब यहाँ पर हमें यहाँ पर लाश्ट में हमें स्लिप नॉट से इस तरह से अटेच करके एक चेन लेकर और इसको हमें पट कर देना है यह देखें यह हमारा बन गया है इसको हम चुपा देंगे इसमें ही इसको हमें इस तरह से चुपा देना है अच्छे से चुपा देंगे इसको अब यह देखें इस तरह से कुछ हमारा यह बट्वा टाइप पर्स बन गया है कीचें, पर्स में पर्स करूंध धरी कैसे लगा और कमेंट कर करके जरूर बतायेगा हमारे चैनल को लाइक और शेयर भी कीजिएगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा धन्यवाद